Hello friends, welcome to my channel E R saab। तो फ्रेंड्स, जो आज की वीडियो है इसमें मैं जो मेरा टाइपिंग टेस्ट हुआ था उसके बारे में अपना एक्सपीरियंस शेयर करने वाला हूँ। मेरा जो टाइपिंग टेस्ट था वो 10 अगस्त को हुआ था। तो इससे पहले मैं भी टाइपिंग टेस्ट दे चुका हूँ। तो पहले वाले टाइपिंग टेस्ट और जो अभी टाइपिंग टेस्ट हुआ उसमें क्या डिफरेंस था, क्या पहले था और अभी क्या था, ये सब मैं आप लोगों से शेयर करने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स, कुछ एक और मेरा टाइपिंग टेस्ट कैसा हुआ ये भी मैं आप लोगों को आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा। तो फ्रेंड्स, आपने जो है कुछ एक बातों का ध्यान रखना है अगर आपका टाइपिंग टेस्ट नहीं हुआ है अभी तक, अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो। फ्रेंड्स, एक बात मैं आपसे ज़रूर कहना चाहूँगा कि प्रैक्टिस कीजिए, प्रैक्टिस, प्रैक्टिस एंड प्रैक्टिस। जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे उतना ईजी आपको वहाँ पे टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई करना आपको उतना ही ईजी रहेगा। अगर आप घर पे इजीली आराम से अठारह सौ उन्नीस सौ स्ट्रोक्स मार रहे हैं तो आप इजीली टाइपिंग टेस्ट क्वालिफाई कर रहे हो या कर सकते हो। बहुत इजी है, पंद्रह सौ स्ट्रोक्स मारना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, आप इजीली उसको कर सकते हो। और एक और बात, अगर आपका जो है टाइपिंग टेस्ट जो है, जो जैसे शिफ्ट वाइज बुला रहे हैं नौ बजे, ग्यारह बजे, एक बजे, तो आप ठीक नौ बजे वहाँ पे पहुँचिए, ग्यारह बजे तो ग्यारह बजे पहुँचिए, एक बजे तो एक बजे पहुँचिए। ज़्यादा जल्दी भी मत जाइए क्योंकि वहाँ पे आपको पता है कि बैठने की व्यवस्था उतनी अच्छी नहीं है, तो आपको जो है बाहर खड़े रह के या इधर उधर कहीं बैठ के बोर होना ही होगा आपको तब तक, क्योंकि वहाँ पे बहुत सारा टाइम लग रहा है। तो अगर मैं अपनी बात करूँ तो मेरा जो एक बजे की शिफ्ट में टाइपिंग टेस्ट हुआ, तो जैसे हमें साढ़ा साढ़े बारह बजे अंदर बुलाया गया, तो लगभग डेढ़ से दो घंटे हमें जो हॉल होता है जहाँ पे रोल नंबर वेरिफिकेशन वगैरह होती है, आपके बैचेस बनाए जाते हैं, वहाँ पे लगभग डेढ़ से दो घंटे हमें बिठाया गया। तो वहाँ पे मतलब बैठ बैठ के तो आ, ऐसा हो गया थी मतलब बहुत ही ज़्यादा बुरे हाल, बैठ बैठ के बहुत ही ज़्यादा बुरे हाल हो जाते। तो वहाँ पर आप ये कर सकते हैं कि आप अंदर बाहर जैसे पानी पीने या वॉशरूम वगैरह जा सकते हैं, वो आप पे डिपेंड करता है। तो उसके बाद जब मेरी टाइपिंग की टर्न आई तो लगभग शाम को साढ़े तीन बजे के आसपास मेरी टाइपिंग की टर्न आई। फिर हम लैब में गए, तो लैब में जो पीछे वाली जो टाइपिंग हुआ था उसमें उस टाइम जो लैब थी बिल्कुल खुली डुली थी, ऐसे कैबिन कैबिन नहीं बने हुए थे, ओपन टू ऑल, मतलब चारों तरफ दिख जाता था आराम से। पर इस बार क्या किया कि उन्होंने कैबिन कैबिन बनाए हुए, शीशे की रेलिंग जैसी लगाई हुई है बीच में। तो इससे क्या होता है कि आप इतना उधर उधर आप नहीं, आपको नहीं दिखता है। और एक और बात, ज़रूरी बात, इस बार जो शोर है वो नेग्लिजिबल है मतलब बहुत कम शोर है। आपकी टाइपिंग जो है शोर की वजह से प्रभावित नहीं होगी, बिल्कुल भी नहीं। शोर की वजह से बिल्कुल भी आपकी टाइपिंग प्रभावित नहीं होगी। इसका रीज़न ये भी है कि एक तो आजकल जो कीबोर्ड आ रहे हैं वो भी काफ़ी कम नॉइज़ प्रोड्यूस कर, करते हैं और अब जो टाइपिंग करने का जो स्टाइल है वो भी नॉइसलेस ही होता है, हम बिल्कुल टच टाइपिंग करते हैं, आराम से करते हैं, तो इस वजह से भी नॉइज़ बहुत कम आता है। क्योंकि जब मैंने फर्स्ट टाइम टाइपिंग दिया, टेस्ट दिया था चार साल पहले, तो उस टाइम बहुत ज़्यादा नॉइज़ आता था, तो वो मतलब बहुत ही ज़्यादा, और अभी जो नॉइज़ आता है बहुत कम नॉइज़, मतलब आप इसको ईजीली नेग्लेक्ट कर सकते हो। नॉइज़ की वजह से आपको बिल्कुल भी कोई परेशानी वहाँ पे होने वाली नहीं है। और उसके बाद जब टाइपिंग स्टार्ट हुई तो उसमें क्या हुआ कि जैसे ही मैं मैं बिल्कुल नॉर्मल था, मुझे कोई फिक्र, कोई ऐसे हेजिटेशन नहीं हो रही थी, कोई टेंशन भी नहीं थी या मतलब कुछ ऐसे घबराहट भी नहीं हो रही थी। पर जैसे ही क्या हुआ कि आपका टाइमर चला, तो जैसे ही मैंने फर्स्ट वर्ड टाइप करना चाहा तो मेरे हाथ अपने आप कंपने कांपने लगे, मतलब हाथ में अपने आप कंपन होने लगी। और ये नेचुरली ये सबके साथ होता है। ऐसा लगभग मेरे साथ दो से तीन मिनट तक रहा। तो मैंने नहीं, मैंने खुद को समझाया कि नहीं चिल, मैं कर सकता हूँ, इजी है, मैं कर लूँगा, मैं कर लूँगा। तो दो तीन मिनट जब तक मेरे हाथ कांप रहे थे तो मैंने ज़्यादा से ज़्यादा तीन सौ से चार सौ स्ट्रोक्स टाइप किए थे, दो मिनट तीन मिनट में लगभग तीन सौ से चार सौ स्ट्रोक्स टाइप किए थे, और उसमें भी बहुत सारी गलतियां हो गई थी। फिर और मैंने थोड़ा सा लंबी सांस ली और ख़ुद को यकीन दिलाया कि मैं कर सकता हूँ, आराम से कर सकता हूँ, ईजीली कर सकता हूँ, टाइम बहुत है, बहुत ईजीली हो जाएगा। तब जाके थोड़ा सा मैं कूल डाउन हुआ, मेरी हाथ की कंपन कम हुई और मैं इजीली टाइप कर, करने लगा। और जो मुझे पैराग्राफ दिया था वो मैंने पूरा टाइप किया। और जैसे और एक बात मैंने और नोटिस की वहाँ पे, शायद आप लोगों ने की हो ना की हो सॉफ्टवेयर पे, कि वो जो है थोड़ा सा शायद दो तीन चार सेकंड पहले आपकी राइटिंग स्टॉप कर देता है। ऐसा पता नहीं शायद मेरे साथ ही हुआ हो, मैंने लास्ट में नोटिस किया कि आ, हमारा जो है राइटिंग बंद हो गई थी और वहाँ पे टाइमर चला हुआ था थ्री टू वन करके, क्योंकि उस फ्लो में आप लास्ट में जो है कम से कम दस बारह स्ट्रोक्स लिख सकते हो। तो आ, ये पता नहीं शायद हो सकता है मेरे साथ ही हुआ हो। आ, तो आ, ये आ, मेरा टाइपिंग था, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा इस बार टाइपिंग का। और मुझे लगता है कि मैं आ, मैंने टाइपिंग क्वालिफाई कर दी है और मैंने अच्छे से typing qualify clearly typing qualify की है।
पिछली बार से कंपेयर करूँ तो पिछली बार मेरी उतनी ज़्यादा तैयारी नहीं थी। इस बार मैंने बहुत अच्छे ढंग से तैयारी की थी। बिल्कुल कूल डाउन होके, बिल्कुल घर में मैं रिलैक्स होके टाइपिंग करता था कि मैं अगर आराम से भी टाइपिंग करूँगा तो मेरे इतने स्ट्रोक्स बनने चाहिए। तो इस तरह से मैंने घर में टाइपिंग की। तो वहाँ पे भी मैंने पहले तो थोड़ा सा हड़बड़ा गया जब वो कंपन जैसी शुरू हुई तो तब मैंने ज़्यादा टाइपिंग नहीं की, ज़्यादा स्ट्रोक्स मारने की कोशिश नहीं की। जब मैं थोड़ा कूल डाउन हो गया तो तब मैंने थोड़ा सा स्पीड अप किया। तो फ्रेंड्स मैं आप लोगों से इतना ही कहना चाहूँगा कि अगर आपकी टाइपिंग अभी है तो आप सिर्फ प्रैक्टिस कीजिए, प्रैक्टिस प्रैक्टिस एंड प्रैक्टिस। आपको बहुत सारी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी और ये प्रैक्टिस ही एक है टाइपिंग के लिए जो कि आपको टाइपिंग टेस्ट क्लियर करवाएगी, क्योंकि टाइपिंग का कोई भी शॉर्टकट की नहीं है, कोई भी आपको शॉर्टकट नहीं मिलेगा टाइपिंग का, आपको वो क्लियर करनी ही पड़ेगी और उसके लिए आपको टाइपिंग करनी पड़ेगी। और एक बात फ्रेंड्स, जो कुछ एक रिपीटेड वर्ड्स आ रहे हैं वो आ ही रहे हैं, उनकी आप घर में प्रैक्टिस कर लें, क्योंकि जितनी आप उनकी प्रैक्टिस करेंगे उतना इजी उनको वहाँ पे आपको टाइप करना रहेगा और आपकी टाइपिंग स्पीड इससे भी बढ़ जाएगी। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो के लिए इतना ही। वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइए, अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। अगर आ, कुछ आपकी क्वेरीज हो तो प्लीज़ कमेंट कीजिए, मैं आपके कमेंट का ज़रूर रिप्लाई करूंगा। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.